माधोपुर नाम के गाउं में विवेक नाम का 21 साल का लड़का रहा करता था, जो गाउं के सेट के धाबे पर खाना बनाने का काम करता था अरे जल्दी जल्दी हाँ चला विवेक, बाहर ग्रहा कब से इंतजार में बैठे हैं? आज मैं पालक पनीर की खास रेसिपी बना रहा हूं सेट जी, देखना जो एक बार खाएगा वो अपनी उंगलियां चाट पर रह जाएगा अरे उंगलियां चाटने की बाद बाद में करना, पहले जाकर उन्हें भोजन दे कर आओ भई कुछ दिर बाद विवेक ने सबको भोजन लगाया, विवेक के हाथ का बना हुआ पालक पनीर सबको बहुत पसंद आया आज के पालक पनीर का तो कोई जवाब ही नहीं है सेट जी, पेट भर गया लेकिन मन नहीं बरा हा अब मैं क्या करूं भई, मेरे ढावे पर खाना ही इतना अच्छा बनता है कि लोगों का पेट तो भर जाता है, लेकिन मन नहीं बरता मेरी पतनी इतना अच्छा खाना जो बनाती है अरे क्यों जुट बोल ला है ओ सेट सारा काओ जानता है भोजन तो विवेक बनाता है उसकी तारीफ करने से आखिर आपको कैसी शरम देखा भाग्यवान सब उस विवेक की तारीफ करते हैं मैंने कितनी बार तुम से कहा है कि तुम भी उसके साथ रसोई में हाथ बटा लिया करो एक बार मैं मुझसे एक ही काम हो सकता है मैं पैसे ही गिन सकती हूँ अरे मूर्ख कल को अगर विवेक काम छोड़ कर चला गया न तो क्या होगा लोगों को तो उसके हाथ का स्वाद लग गया है इसलिए मैं सब को बताता हूँ कि ये खाना उसने नहीं बल्कि तुम ने बनाया है लेकिन तुम तो मेरी बात समझती नहीं ये बात तो आपने ठीक की अब कल से मैं उसके बगल में कुरसी लगा कर बैठूंगी अगले दिन से सिठानी विवेक के बगल में ही कुरसी लगा कर बैठने लगी फिर सेट ने सब गाउवालों को ये यकीन दिला दिया कि भोजन विवेक नहीं बल्कि उसकी पत्नी बनाती है ऐसे ही कुछ दिन बीटते हैं एक रोज विवेक धाबे पर जाने के लिए निकल ही रहा था कि तब ही सेड़ जी उसके घर पर आ जाते है सेड़ जी आप मैं तो धाबे पर आने ही वाला था वही मैं तुम्हें बताने आया हूँ कि आज के बाद धाबे पर काम करने की कोई जरुवत नहीं है ये कैसी बाते कर रहे हैं आप सेड़ जी जहां तक मुझे पता है मैंने पूरी मेहनत से आपके धाबे पर काम किया है और नहीं कभी आपको शिकायत का मौका दिया तुम्हारी वज़ा से मेरा धाबा बदनाम हो रहा है ये आप कैसी बाता कर रहे हैं सेड़ जी जबसे मैंने आपके धाबे पर काम करना शुरू किया है आपका धाबा अच्छा खासा चलने लगा है हाँ लेकिन अगर मैंने तुझे कुछ दिन और धाबे पर काम करने दिया तो मेरे धाबे का नाम रोशन दा धाबा की जगा विवेक दा धाबा हो जाता इसलिए मैं अभी तुझे काम से निकालता हूँ ऐसा मत कहिये सेड़ जी मैं अनात हूँ बड़ी मुश्किल से अपना पेट पालता हूँ और मुझे तो खाना बनाने के अलावा और कोई काम भी नहीं आता नहीं आता तो वो तुम्हारी समस्या है मेरी थोड़ी और हाँ एक बात कान खोल कर सुन ले आज के बाद अगर ढावे के आसपास भी दिखे न तो दक्के मार कर बाहर फिकवा दूँगा बिचारा विवेक बेरुज़कार हो गया कुछ दिन घर पर रहने के बाद उसे एक विचार आया और वो सीधा गाउं के मुख्या के पास पहुँच गया मदद के लिए मुख्या जी मैं अपना गाउं छोड़ कर नहीं जाना चाहता और यहीं रहकर अपना धाबा खुलना चाहता हूँ मैं अनाथ हूं सेड जी मेरी मदद कीजी मुझे कुछ पैसे धाबा खोलने के लिए दे दीजी अच्छा ठीक है तुम्हें काम करो जो मेरी जमीन बंजर बड़ी है न वहीं पर अपना धाबा खोल लो और यह कुछ पैसे ये लो इससे धाबा बना लो ठीक है विवेक खुशी खुशी घर लोटाता है कुछी दिन में उसका धाबा बन कर तयार हो गया और उसमें लोगों की भीर लगनी शुरू हो गई अब सेड जी का धाबा खाली रहने लगा ये बात सेड जी को अच्छी ने लगी फिर एक रोज सेड जी ने चुपके से एक ग्राहक को पैसे देकर विवेक द्वारा लाये हुए राशन की बोरी में दवाई मिला दी जिससे लोगों का पेट खराब हो गया और ग्राहकों ने उसके धाबे पर आना बंद कर दिया अब उसका धाबा बंद हो गया फिर मुख्या उसके पास आया देखो मुझे मेरा पैसा और ब्याज चाहिए ब्याज? लेकिन ब्याज के तो कोई बात ही नहीं हुई थी मैंने कहा था लेकिन शायद तुमने सुना नहीं लेकिन मैं पैसे कहां से लाओ? मेरे पास तो पैसे नहीं है मुख्या जी तो फिर अपना ये घर खाली कर चल मुख्या ने विवेक को धक्के मार कर घर से बाहर निकाल दिया बिचारा विवेक आँखों में आसू लिये हाईवे किनारे लगे पेड के नीचे बैठ गया और रोते हुए अपनी किस्मत को कोसने लगा तभी उसने देखा कि उस पेड पर एक चिडिया का घोसला बना हुआ है उसमें एक चिडिया बैठी हुई है और उसके उपर एक चील मंट्रा रही है मेरा घर तो उजड़ गया लेकिन मैं इसका घर नहीं उजड़ने दूँगा विवेक ने पत्थर मार कर उस चील को वहां से भगा दिया तभी एक चमतकार हुआ डरो मत बरसो पहले मुझे एक श्राप के कारण इस घोसले में कैद कर दिया क्या था अगर तुम उस चील को नहीं भगाते तो वो मुझे मार देती लेकिन अब तुम अपने असली रूप में कैसे आ गई मुझसे कहा गया था कि जब भी कोई मुसीबत का मारा हुआ सच्चा यूवक तुम्हारी मदद करेगा तो मैं इस श्राप से मुक्त हो जाओंगी अब देखो मैं श्राप मुक्त हो गई तुमने मेरी मदद की है इसलिए मैं भी तुम्हारी मदद करूँगी अपनी जादूई शक्ती से मैंने सब देख लिया है जो तुम्हारे साथ हुआ है तुमने जिस घोसले को टूटने से बचाया है आज से वही घोसला तुम्हारा घर होगा और उस घोसले में तुम्हारा खुद का बना हुआ जादूी घोसला ढबा होगा इतना कहकर वो सुन्दर लड़की ने अपना हाँड खुमाया और देखते ही देखते वो छोटा सा घोसला एक बड़े से घोसले धाबा में परिवर्तित हो गया ये जादुई घोसला धाबा आज से तुम्हारा है और तुम्हें यहां से कोई नहीं निकाल सकता जब भी तुम्हें यहां से कोई निकालनी की कोशिश करेगा तो वो खुद ही बड़ी मुसीबत में पढ़ जाएगा कुछ दिर बाद एक बड़ी सी कार आकर उसके ढावे के सामने रुखी ये कैसा ढावा है भाई? ऐसा तो मैंने कहीं नहीं देखा ये मेरा ढावा है आईए मैं आपको अपने हाथ का कुछ बना कर खिलाता हूँ अरे वा इतना लजीज खाना तो मैंने कभी नहीं खाया? मैं एक पत्रकार हूँ तुम्हारे इस घोसला ढावे के बारे में अपने अखबार में छापूंगा कुछ दिर बाद वो आदमी वहां से चला जाता है और अगले दिन अकबार की सुर्कियों पर विवेक का घोसला ढावाई होता है उस दिन के बाद विवेक अपने उस जादूई घोसला ढावे की वज़ा से पूरे देश में प्रसिद्ध हो गया और उसने खूब नाम और शोहरत कमाई ये कहानी है नीरज की जिसके पिता इस दुनिया में नहीं थे और नीरज पढ़ा लिखा भी नहीं था इसलिए वो एक धाबा चला कर अपनो और अपनी मा का गुजारा चला रहा था नीरज की मा लीला भी धाबा चलाने में उसकी मदद किया करती थी नीरज चूलहा जलाने को एक भी लखडी नहीं बची है मैं खाना कैसे बनाओ नीरज फोरण अपनी कुलहाडी लेकर जंगल की तरफ चला गया नीरज की धाबे पर हर रोज गाउं के कई लोग खाना खाने आते थे लेकिन फिर भी नीरज की कमाई बहुत ज़्यादा नहीं थी क्योंकि गाउं में कमाई से ज़्यादा लागत थी यही वज़ा थी कि उसे चूलहा जलाने के लिए जंगल से लकडियां काट कर लाने पड़ती थी अब हाँ, इस पेर पर काफी लकडिय है, इसी से शुरू करता हूँ आह, आह, मेरे पंक, कोई बचाओ, कोई है, कोई तो मेरी मदद कर दो अरे, यह आवाज तो किसी लड़की की लगती है, लगता है किसी मुसीबत में है, मुझे देखना चाहिए नीरजुस आवाज की तरफ गया, उसने देखा कि वहाँ पर एक परी जैसी दिखने वारी लड़की थी, जिसके पंक कांटो भरी जाड़ी में फंसे हुए थे यह देखो, क्या शौक चड़ा था तुम्हें, यह परी वाले कपड़े पहन कर यहां जंगल में घुनने का, देखो, फाल्तु की मुसीबत मोल ले ली ना, रुगो, मैं अभी नकली पंकों को काटकर, तुम्हें इन जाड़ियों से अलग करता हूँ नहीं, मेरे पंकों को हाथ भी मत लगाना तुम, यह नकली नहीं है, यह मेरे असली पंक है, और मैं एक असली परी हूँ उस परी की बात सुनकर नीरच चौक गया, गौर से देखने पर उसे एहसास हुआ, कि वो पंक वाक कई असली थे, क्योंकि काटों में फसे होने की वज़ा से, उनसे काफी खून बैरा था ठीक है, मैं समझ गया, मैं तुम्हारे पंको को नहीं काटूंगा, पर देखो, मुझे तुम्हारी मदद तो करनी ही होगी, मेरा भरोसा करो, मैं सिर्फ जाडियों को काटने की कुशिश करता हूँ, ठीक है? उस परी ने नीरज पर भरोसा किया, और फिर नीरज ने बड़े ही ध्यान से उन सारी कटीली जाडियों को काट दिया, अब वो परी आजाद थी, लेकिन उसके पंक बुरी तरह से घायल थे, मेरी मदद करनी के लिए शुक्रिया, मेरा नाम नीलम है, और मैं परी लोग से य हाँ फस गई, मेरा नाम नीरज है, तुमसे मिलकर अच्छा लगा, तो अब तुम अपने परी लोग वापस चली जाओगी ना, मैं चाहूं तो भी नहीं जा सकती, जब तक मेरे पंक बिल्कुल ठीक नहीं हो जाते, मुझे यहाँ तुम्हारी दुनिया में ही रहना होगा, क मैं थोड़ी से लकडियां काट लूँ, फिर हम चलते हैं, पर लकडियां तो तुम काट चुके हो, वो देखो, नीरज ने पीछे मुर कर देखा तो वहाँ लकडियों का एक मोटा गढथा रखा हुआ था, जिसे देखते ही नीरज समझ गया कि असल में ये नीलम का जादू भी था, हम, तो तुम जादू भी कर सकती हो, पर एक बात बताओ, तुमने खुद को आजाद करने के लिए जादू का इस्तिमाल क्यों नहीं किया, और अभी भी तुम अपने पंखो को जादू से ठीक क्यों नहीं कर लेती, क्योंकि हम परियां सिर्फ दूसरों की मदद के लिए ही अपने जादू का इस्तिमाल कर सकती है, खुद के लिए नहीं, अच्छा, चलो कोई बात नहीं, तुम मेरे साथ चलो, मुझे पूरा भरोसा है, कि मेरी मा के पास तुम्हारे पंखो को जल्दी से जल्दी ठीक करने का कोई ना कोई नुस्खा जरूर होगा, नीरज तुम्हारे पंख कुछी दिनों में बिल्कुल ठीक हो जाएंगे, शुक्रिया मा जी, लीला के बनाए जड़ी बूटी के लेप से निलम के पंख बहुत तेजी से ठीक होने लगे, लेकिन नीरज के हालात हर बीते दिन के साथ और भी खराब होते जा रहे थे, ये कैसी दाल से ही मना कर देते हैं, ये सब बहाने है, साफ बात है भई, खाने में स्वात तो माल मसाले से ही आता है, अगर वो ही नहीं डालोगे, तो फिर तुम्हारे ढावे पर आने का क्या फाइदा, साधी दाल तो घर में भी खाने को मिल जाती है, नीरज मजबूर था, वो चाह कर भ मखन ढूर रहा था, नहीं मिला तो नाराज हो गया, लगता है अब फिर कभी अपने ढावे पर खाने नहीं आएगा, नहीं आता है ना आए, भाड में जाए, तू अपना दिल छोटा मत कर बेटा, ये गाउं की लोग है ही ऐसे, हर कोई उधार खा कर जाता है, उपर से इने दाल में मखन भी चाहिए, नहीं मा, लोग जैसे हैं वैसे ही रहेंगे, पर हम ऐसे हाथ पर हाथ रखकर नहीं बैठ सकते, वरना हमारा धाबा बंद हो जाएगा, नीरज की चेहरे पर हताशा और मायूसी साव दिख रही थी, साथ ही चिंता भी, उसकी मा लीला भी उदास हो ये दोनों कितने परिशान हैं, और नीरज तो मेरे जादू के बारे में जानता भी है, लेकिन फिर भी इसने मुझसे मदद नहीं मागी, इतनी परिशानी में भी इन दोनों ने मेरी मदद की, तो मुझे तो इनकी मदद करने ही होगी, नीलम परी के पंख अब बिलकुल ठी लेकिन उससे पहले उसने नीरज की मदद करने का फैसला किया, तो ये है वो दालमकनी, ठीक है, तो ये गया इसमें धेर सारा मक्खन, बस इतना काफी नहीं है, मुझे कुछ और भी करना चाहिए, नीलम परी ने उस दालमकनी के बरतन पर अपना जादू कर दिया, और फिर वहां से चुप-चाप वापस अपने परिलोग चली गई, फिर कुछ देर बाद, अरे भाई, कोई है क्या यहाँ, खाना मिलेगा क्या, हाँ, हाँ, क्यों नहीं साब, आईए बैठिये, दाल मक्खनी और रोटी बिल्कुल तयार है, बस मैं अभी लेके आया, नीरच खाना लेने ढाबे के अंदर गया, उसने जैसे दाल निकालने के लिए भगोना खुला, तो दाल के उपर धेर सारे मक्खन को तैरता हुआ देख कर हैरान रह गया, ये इतना सारा मक्खन, लगता है माने डाला होगा, पर वो इतना सारा मक्खन लाई कहां से, चलो, बाद मैं पूछ लूँगा, फिलहाल खाना लेकर जाता हूँ भार, नीरच खुशी-खुशी वो धेर सारे मक्खन वाली दाल मक्खनी और गर्मा-गर्म रूटियां लेकर ग्राहक के पास गया, जिसे खाते ही ग्राहक का चेहरा के लुठा, बही वाँ, बही वाँ, सचमें मज़ा आ गया हूई, मैंने शेहर से एक से एक होटल की दाल मक्खनी खाई है, पर इतना मक्खन तो कोई भी नहीं डालता बही, और तुम इतने कमदाम में इतना मक्खन डाल लगयो, मानना पड़ेगा भी मानना पड़ेगा, और ये भी कहना पड़ेगा कि तुम्हारी दाल मखनी का स्वाथ भी बहुत बढ़िया है शुक्रिया साब, मुझे खुशी है कि आपको मेरा खाना पसंद आया ये बढ़िया है तो पसंद तो आनी ही है मैं ऐसा करता हूँ, तुम्हारे पास और ग्रहाग भेशता हूँ मेरे साथ और भी लोग शहर से आये हैं वो तालाप के पास जो फैक्टरी का काम चलना है न हम सब उसी के सिलसले में यहां आये है मुझे उम्मीद है कि तुम्हारी ये डाल मखनी सभी को पसंद आएगी हां तुम तयार हो, मैं बस अभी भीशता हूँ ने और हाँ, उनके आने से पहले जरा दाम भी बढ़ा लो सुआट के हिसाब से खाने का दाम बहुत ही कम है यहां इतना कहकर वो आदमी वहां से चला गया जो कुछ हो रहा था नीरच का उस पर विश्वास कर पाना बहुत मुश्किल था लेकिन फिर भी उसने होश संभाला और फटाफट रसोई में जाकर काम में लग गया ऐसा करता हूँ फटाफट और रोटिया बना लेता हूँ दाल तो शायद काफी होगी नीरच ने ऐसा ही किया कुछी देर में उसके ढाबे के बाहर ग्रहकों की भीर जमा हो गई नीरश ने फटाफट सभी को दाल मखनी के साथ गर्मा-गर्म रोटियां परोसी और सभी ने बड़े ही चाव से खाना खाया सारा दिन यही सब चलता रहा बावजूद इसके कि नीरश ने दाल मखनी का दाम पहले से जादा कर दिया था लोगों ने भर पेट खाया और उसका दाम भी चुकाया फिर शाम के वक्त लीला जब वापस आई तो ढाबे का हाल देख कर चौक गई अरे नीरश इतने सारे बरतन और मैंने बाहर देखा तुने दाल मखनी का दाम बढ़ा दिया है नीरश लीला को सारी बात बताता है ये तो बड़े कमाल की बात है पर बेटा दाल मखनी में मखन मैंने तो नहीं डाला तो फिर वो आया कहां से ये बात तो मुझे भी परिशान कर रही मा खेर ये सब बाद में सोचेंगे अभी मुझे ये बता कि थोड़ी बहुत डाल बची है कि नहीं वरना मैं जल्दी से कुछ और बना देती हूँ बिचारी निलम को भी तो भूख लगी होगी न मैं डाल का भगोना खोल कर देखता हूँ मा ये तो पूरा भरा हुआ है पर ऐसा कैसे हो सकता है है ये तो चमतकार है बेटा अब जाब चल्दी से जाकर निलम को भुलाला मैं गरम रोटियां बना रही हूँ तुम दोनों साथ बैट कर खा लेना नीरच को बात कुछ-कुछ तो समझ आ रही थी लेकिन जब नीलम परी उसके कमरे में नहीं मिली तो उसे पूरा यकीन हो गया कि उसकी सीधी साधी दाल मखनी को जादूई दाल मखनी बनाने वाली और कोई नहीं बलकि नीलम ही थी जो अब वापस परी लोग जा चुकी थी नीलम परी के जादू के असर से दाल मखनी का वो भगोना कभी खाली ही नहीं हुआ उस जादूई दाल मखनी से नीलम ने ना सिर्फ अच्छी कमाई करके अपने हालात बदले बलकि उसने ना जाने कितने गरीबों का पेट भी मुफ्त में भरा और ये देखकर सबसे जादा खुश्ट नीलम परी थी जो परी लोग से हर वग बस नीरच को ही देखा करती थी हलो दोस्तों कैसे है आप सब हमारी कहानिया देखने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजे और हाँ बैल आइकोन पर क्लिक करना मत भूलेगा